हे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी दोस्त, आपकी होस्ट शाजिया। मैं वेलकम करती हूँ आप सबका अपने channel cook daily with Shazia में। आज मैं अपने दोस्तों के लिए लेकर के आई हूँ सर्दियों की शान और सर्दियों की जान, मेथी के लड्डू। जैसा कि हम सब जानते हैं, मेथी सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है और इसकी तासीर भी काफ़ी गर्म होती है। अगर हम ठंड के दिनों में इसका यूज़ करें और इसके एक लड्डू सुबह और एक लड्डू अगर हमने शाम को खा लिया तो ये हमारी इम्यूनिटी पावर को काफ़ी हद तक बूस्ट करता है और हमें कई सारी बीमारियों से बचाता है। अब चूंकि ये कड़वी होती है तो हम यूँ तो खा नहीं सकते हैं, तो हम क्यों ना इसके लड्डू प्रिपेयर करें। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं लड्डू की प्रिपरेशन। मेथी की जितनी क्वालिटीज़ बताई जाए उतनी कम है। ये ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है, कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है, डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा करता है, एसिडिटी में राहत दिलाता है। जब इतने इसके फ़ायदे हैं तो क्यों ना हम इसको इस्तेमाल करें। मेथी के लड्डू बनाने के लिए मेथी को साफ कपड़े से पोंछकर उसको दूध में भिगोकर कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए हमें छोड़ना होगा, ताकि दूध में भीगने से इसकी थोड़ी कड़वाहट कम हो जाए और ये थोड़ा सा फूल जाए और हमें पीसने में इसको आसानी हो जाए। मैंने यहाँ पर 50 ग्राम मेथी लेकर के उसको दूध में भिगोकर रात भर के लिए छोड़ दिया है। आप चाहें तो सुबह में भिगो दें और शाम में लड्डू बना लें। ये देखिए मेथी दाना बिल्कुल रेडी है। अभी हम इसको साइड करके रख देंगे। और अगर आपको मेरे मेथी के लड्डू पसंद आए तो मेरे को फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ पर मैंने लिया है तीन से चार चम्मच खसखस के। खसखस जोड़ों के दर्द, दिमाग की सेहत, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी सब के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और स्किन के लिए भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। हाफ बाउल लिया है मैंने खरबूजे के बीज। ये विटामिन और मिनरल से भरपूर होता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में हेल्प करता है और बालों के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये। हाफ बाउल लेंगे हम पिस्ते के, जो डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है, स्किन को हेल्दी बनाता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हेल्प करता है। हाफ बाउल लेंगे हम काजू। काजू एनर्जी और प्रोटीन से भरपूर होता है। काजू में आयरन, कॉपर, कैल्शियम, मैग्नीशियम काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं। ये भी हेल्दी ऑप्शन है। हाफ बाउल ही हम लेंगे बादाम के। इसमें भी फाइबर, प्रोटीन, विटामिन ई और बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं। ये बॉडी को हेल्दी रखता है, एनर्जेटिक रखता है और दिमाग को भी तेज करता है। और अखरोट के क्या कहने, ये तो दिमाग के ही शेप का होता है, इसलिए ये दिमाग को काफ़ी तेज़ करता है और नींद बहुत अच्छी आती है इसको लेने से, टेंशन दूर होती है, बीपी को कंट्रोल करता है, कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है। साथ ही यहाँ पर लिया है हमने चावल का आटा 100 ग्राम और हमने लिया है 200 ग्राम गेहूं का आटा। थोड़े से मेरे पास मखाने रखे हुए थे तो मैंने सोचा इसमें भी बहुत सारे विटामिन और मिनरल्स पाए जाते हैं, तो क्यों ना इसका भी इस्तेमाल किया जाए। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और ये है सबसे ज़बरदस्त गोंद कतीरा। ये बहुत फ़ायदेमंद है जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द, बैक पेन, जितने भी पेन है ये सबसे रिलीफ दिलाता है। सोचिए जब इतनी एनर्जी एक लड्डू में आएगी तो वो लड्डू नहीं लड्डू का बॉम्ब होगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपने लड्डू की प्रिपरेशन।
अब हम लेंगे एक पैन के अंदर एक स्पैचुला भर करके देसी घी। देसी घी में ये लड्डू बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और बहुत फ़ायदेमंद बनते हैं तो हम देसी घर का ही इस्तेमाल करेंगे। सारे ड्राई फ्रूट्स हम इसके अंदर जितने भी बड़े ड्राई फ्रूट्स हैं सब ऐड करके अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे, जब तक इसमें से अच्छी खुशबू और चटचट सी आवाज़ ना आने लगे। जब ये अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगा तब हम इसको निकाल करके अपने एक बर्तन में रख लेंगे। अब हम इसी बचे हुए देसी घी के अंदर अपने मखानों को अच्छी तरीके से फ्राई करके ड्राई फ्रूट्स में ऐड कर लेंगे। अब हम इसी बचे हुए घी के अंदर एक स्पैचुला घी का और ऐड करेंगे और डालेंगे अपने गोंद को। गोंद को हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये साइज़ में डबल ना हो जाए और गोल्डन कलर से ये वाइट कलर में ट्रांसफ़र ना हो जाए। जब ये साइज़ में डबल हो जाएगा और इसका कलर ट्रांसफ़र हो जाएगा तब इसमें से भी बड़ी प्यारी सी खुशबू आने लगेगी। तब हम इसे भी निकाल करके अपने ड्राई फ्रूट्स के साथ ऐड कर लेंगे। याद रहे, ड्राई फ्रूट्स हो, मखाने हो या हमने गोंद, कोई भी चीज़ अगर हम फ्राई कर रहे हैं तो हम मीडियम टू लो फ्लेम पर इसको फ्राई करेंगे। आज हमारी गैस की बिल्कुल भी तेज़ नहीं होगी। ये देखिए, फ्लेम हमारा बिल्कुल लो पे है। अब हम इस कढ़ाई के अंदर ऐड करेंगे दो स्पैचुला भर करके देसी घी का और साथ में ही इसके ऐड कर देंगे आटे को और चावल के आटे को, दोनों को, और इसको धीमी धीमी आंच के ऊपर हम अच्छी तरीके से भुनाई करेंगे। चूँकि चावल के आटे और आटे की भुनाई में घी का ज़्यादा इस्तेमाल होता है, अगर आपको लगेगा कि इसके अंदर घी कम है तो आप इसके अंदर घी और भी एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। देखिए, मुझे भी यहाँ पर थोड़ी सी घी की कमी लग रही है, इसलिए मैंने भी थोड़ा सा घी और ऐड करा है इसके अंदर। इसके अंदर घी ऐड करने से ये बड़े ही प्यारे से कलर के अंदर ट्रांसफ़र होता चला जाएगा धीरे धीरे भुनाई के साथ साथ, और बहुत ही अच्छी इसके अंदर से प्यारी प्यारी सी खुशबू आने लगेगी। अब आटे की भुनाई के साथ साथ इसके अंदर हम ऐड कर देंगे, आटे के साथ ही हम ऐड कर देंगे अपने poppy seeds को और खरबूजे के बीज को भी। ये धीमी धीमी आंच पे ये भी दोनों के दोनों भुना जाएंगे आटे के साथ ही। अब जब तक हमारा यहाँ पर आटा भुना रहा है, हम ड्राई फ्रूट्स को पीसने का काम स्टार्ट कर लेते हैं। सारे ड्राई फ्रूट्स को चॉपर में डालकर हम अच्छे तरीके से चॉप कर लेंगे। अगर आपको महीन पीसना है तो आप मिक्सी में डाल करके महीन भी पीस सकते हैं। चूँकि मुझे ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा दरदरा पीसना है, इसलिए मैं चॉपर में डाल करके चॉप कर लूँगी और एक एक बैच करते हुए अपने सारे ड्राई फ्रूट्स को बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र करती चली जाऊँगी। साथ ही यहाँ पर हमारा आटा भी भुना करके कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए, हमारा आटा भून चुका है अच्छे तरीके से। अब इसको भी हम ट्रांसफ़र कर लेंगे अपने ड्राई फ्रूट्स के साथ। ये सारी चीज़ों को डालने के बाद हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम अपने नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। अब पैन में हम डालेंगे एक स्पैचुला भर के फिर से घी और उसके अंदर डालेंगे हम पिसा हुआ जो हमने मेथी दाना रखा था, उसको हम थोड़ा दरदरा पीस लेंगे और पीसने के बाद उसकी भुनाई करेंगे। अच्छी तरीके से इसको भी हम लो टू मीडियम आंच के ऊपर हम भुनाई करेंगे।
थोड़ी देर हम भूनने के बाद देखेंगे इसका भी कलर धीरे धीरे चेंज हो रहा है और इसका कलर धीरे धीरे चेंज होता चला जाएगा और इसके अंदर से भी बड़ी प्यारी सी खुशबू आने लगेगी। जब तक इसकी खुशबू ना आने लगे तब तक हमें इसकी भुनाई करते रहनी है, क्योंकि ये मेथी है, थोड़ा कड़वा है, थोड़ी इसकी खुशबू थोड़ी देर से आएगी। मेथी को हमें परफेक्ट तरीके से भूनना है और जब ये भी भून करके कंप्लीट हो जाएगा तो हम इसको भी ट्रांसफ़र कर लेंगे अपने ड्राई फ्रूट्स और आटे के मिक्सर के साथ। अब चूँकि हमारी सारी के सारे ये स्टेप पूरे हो चुके हैं, अब हमें करना है इसकी चाशनी एक तैयार। जब हम इतनी हेल्दी लड्डू बना रहे हैं तो हम चीनी की जगह यहाँ गुड़ का यूज़ करेंगे। यहाँ मैंने देसी गुड़ का यूज़ करा है और इसके अंदर हाफ ग्लास पानी डाला है इसकी एक प्रॉपर चाशनी बनाने के लिए। मिठास आप अपने हिसाब से अकॉर्डिंग अपनी अकॉर्डिंग रख सकते हैं, अपने हिसाब से रख सकते हैं। जितना आपको मीठा चाहिए उस हिसाब से आप चाशनी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर ज़्यादा नहीं लिया है, 200 ग्राम ही सिर्फ गुड़ का यूज़ करा है। बस इसकी चाशनी में एक उबाल आएगी, हम इसको छलनी की हेल्प से अपने ड्राई फ्रूट्स के मिक्सचर के अंदर ऐड कर लेंगे। छलनी की हेल्प से हम चाशनी को इसलिए ट्रांसफ़र करते हैं ताकि इसके अंदर जितनी भी गुड़ की इम्प्योरिटीज़ वगैरह होंगी वो सारी की सारी छन जाएगी। अब क्या करना है, इसको अच्छे तरीके से हमें ड्राई फ्रूट्स के मिक्सचर को मिक्स करना है और थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने देना है। ड्राई फ्रूट्स के मिक्सचर को रेस्ट करने के बाद ही हमें लड्डू की बाइंडिंग स्टार्ट करनी है, क्योंकि अभी ये गर्म है। अगर हम फ़ौरन ही हाथ डालेंगे इसके अंदर तो हमारे हाथ जलने लगेंगे। थोड़ी देर के लिए हम मिक्सचर को मिलाएंगे, मिक्स करेंगे और उसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब थोड़ी देर थोड़ी देर के बाद वो ठंडा हो जाएगा तभी हम उसकी लड्डू की बाइंडिंग स्टार्ट करेंगे। और क्या है, फिर लड्डू को बनाएंगे और इन्जॉय करेंगे। सर्दियों में इस तरह की रेमेडीज़ हमें घर में ज़रूर बनानी चाहिए ताकि जितने भी हमारे बच्चे हैं, जेंट्स हैं और बुज़ुर्ग हैं, उनके लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है और हमारे लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। ठंड में अक्सर हमारे कमर की तकलीफ़, पैरों की तकलीफ़ सब बढ़ जाती है और सबके दर्द में भी बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाता है। इसीलिए हमें इस तरह की रेमेडीज़ घर में बनाती रहनी चाहिए ताकि इससे हमें बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते रहें और हम हेल्दी रहें। इसको लड्डू बोल लीजिए या रेमेडी बोल लीजिए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये घर के बुज़ुर्गों से लेकर, मर्दों से लेकर, बच्चों से लेकर औरतों तक के लिए ये फ़ायदेमंद चीज़ है। एक लड्डू अगर हमने सुबह खा लिया, एक लड्डू अगर हमने शाम खा लिया तो हमारे लिए और सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है ये। इसलिए हर ठंड में आप भी अपने घर में ज़रूर बनाएं और इन लड्डुओं को एंजॉय करें और हेल्दी रहें। और अगर आपको मेरे मेथी के लड्डू बनाने का तरीका पसंद आया हो तो मेरे को फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलें और ये मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियोस की अपडेट आप तक मिलती रहेगी। टिल then आपकी दोस्त, आपकी होस्ट आपसे विदा चाहती है। फिर इंशाल्लाह नई नई वीडियोस और नए नए रेसिपीज़ के साथ आपसे मुलाकात होती रहेगी। तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, एंजॉय your मेथी के लड्डूज़।